Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से 2018 की वैकेंसी ग्रुप डी भर्ती के लिए common list ESM ex serviceman की और ईएसपी की। जैसा कि आप सबको पता है कि बच्चे इकट्ठे होकर गए भी थे तो इन्होंने भोपाल सिंह खदरी जी ने बोला था कि 15 मार्च तक हम वेटिंग लगा देंगे, लेकिन अभी ईएसपी वालों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी रहता है। तो जितने भी कैंडिडेट हैं यहाँ पर जो लोग वेटिंग का इंतज़ार कर रहे हैं, मैं ना सिर्फ उनकी बात कर रही हूँ जो ईएसपी कोटा से या ईएसएम से हैं, आप सभी के लिए जानना उतना ही ज़रूरी है। प्लीज़ आप सारे एक साथ होकर पंचकुला जाइए और वेटिंग लिस्ट जल्द से जल्द लगवाने की वहाँ पे मांग कीजिए। 2018 की वैकेंसी अब चल रहा है 2022, कब तक वेट करोगे आप? क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट का यही इशू है कि वेटिंग कब तक पूरी होगी, कब तक आएगी वेटिंग लिस्ट। भाई ये ईएसपी की तो निकाल भी दी, लेकिन यहाँ इन्होंने ईएसएम की और कॉमन लिस्ट इन्होंने लगाई ही नहीं। जो लोग वेटिंग का वेट कर रहे हैं, नहीं तो फिर अगर वेटिंग नहीं लगी आपका टाइम टेन्योर निकल जाएगा और फिर आपको सीईटी देना पड़ेगा। समझ रहे हो मेरी बात? तो अगर आपने पेपर दिया है और आपका नाम वेटिंग में भी है तो please I request to you, I appeal to you, all of you, please candidate इकट्ठे होके एक ग्रुप बनाइए और वहाँ पर डिस्कशन कीजिए, आपको पंचकुला जाना होगा। तो मेरा वीडियो बनाने का यही इंटेंशन है, ये नहीं है कि भाई वेटिंग लिस्ट आपकी लगने वाली या अब तक लग जाएगी। आप सभी को इकट्ठे होके पंचकुला जाना है, कैसे भी करो। अगर कमेंट सेक्शन में आप काफ़ी सारे कैंडिडेट हो जाते हैं तो मैं आपका ग्रुप बना दूंगी, अदरवाइज़ आप इकट्ठे होके एक ग्रुप बनाइए जिसमें सिर्फ आपकी ही डिस्कशन रहे ग्रुप डी की भर्ती के लिए। तो गाइज़ आपको पंचकुला जाना होगा, वहाँ पे प्रेशर दिखाना होगा। अगर आप अपनी तरफ से कोई भी एफर्ट नहीं करोगे तो वेटिंग नहीं आने वाली, ठीक है। तो आ, मैं अपील करती हूँ आप सबसे, इकट्ठे होके कभी ना कभी जाइए पंचकुला, कभी ना कभी तो क्या मार्च में ही चले जाइए, अभी होली आ जाएगी, होली के बाद आप चले जाना। So this video is regarding about the group D, HSSC group D की रिगार्डिंग ये वीडियो मैंने बनाई है। अगर वीडियो आपको सही लगे, पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर भी करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Thank you so much, thank you for watching.